Hi friends, welcome back to my channel. आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की शुभकामनाएँ। आज मैं कान्हा जी का पसंदीदा भोग पंजरी बना रही हूँ। आज मैं धनिया का पंजरी बना रही हूँ और आटे का भी बनाया जाता है, लेकिन मैं यहाँ धनिया का बना रही हूँ। एक पैन चढ़ाएंगे गैस पे, उसके अंदर थोड़ा सा घी डाल के मैं यहाँ आठ से दस मखाना ले रही हूँ। मखाने को पाँच से छः मिनट तक फ्राई करेंगे, अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाना चाहिए, तब तक फ्राई कर लेंगे। एक तोड़ के देखिए, आप लोगों को पता चल जाएगा पाँच छः मिनट के बाद। उसके बाद इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और इसी के अंदर थोड़ा सा घी डाल देंगे। फिर से घी डाल के इसके अंदर ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ये सारे काम धीमे आंच पे ही करना है, आंच को ज़्यादा मत रखिए, धीमे आंच पे रख के बनाइए। मैं यहाँ ड्राई फ्रूट में काजू, बादाम, किशमिश, तरबूज के बीज ले रही हूँ। इसे एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं फ्राई करना है। एक मिनट के लिए फ्राई करने के बाद इसके अंदर मैं एक स्पून खसखस ले रही हूँ। इसे भी एक थर्टी सेकेंड के लिए फ्राई करेंगे, ज़्यादा देर नहीं। और सूखा खोपरा, सूखा नारियल को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मार्केट वाला है, घर से भी आप लोग घर में जो खोपरा रहता है उससे भी बना सकते हो सकते हो। इसे भी एक मिनट फ्राई करेंगे, तो थोड़ा इसमें से खुशबू आने लगे तो इसे निकाल लेंगे। और उसी पैन में फिर से एक स्पून घी डाल देंगे। मैं यहाँ एक बाउल भर के धनिया पाउडर ले रही हूँ। एक घर का बना हुआ धनिया पाउडर है। अगर आप लोग चाहे तो साबुत धनिया भी लेके फ्राई कर सकते हो, उसे बाद में ग्राइंड कर सकते हैं। घर का धनिया ही लेंगे तो अच्छा टेस्ट रहेगा। इसे मैं यहाँ एक से दो मिनट तक फ्राई कर लूँगी। इसमें से अच्छे से खुशबू आ जाना चाहिए, तब तक हम लोग फ्राई कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे ठंडा होने देके गैस ऑफ कर चुकी हूँ। ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसके अंदर हम लोग जो मखाना फ्राई करके रखे हैं उसका मैं बारीक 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 पीसेस में कट करके डाली हूँ। आप लोग देख के डालिए, आप इसे बड़ा भी रख सकते हो या इसे और छोटा भी कर सकते हो कर सकते हो। उसके अंदर ड्राई फ्रूट और शुगर पाउडर ले रही हूँ। मैं शुगर पाउडर बनाते वक्त इसके अंदर इलायची डाल के ग्राइंड कर चुकी थी, इसलिए सेपरेट से इलायची पाउडर नहीं डाल रही हूँ। शुगर पाउडर डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये कान्हा जी का पसंदीदा भोग है। ये भगवान को भोग लगाते वक्त हम लोग इसके अंदर सारे फ्रूट्स भी डालते हैं और सभी को प्रसाद के तौर पे भी दिया जाता है। आप लोग भी इस तरह बना के कान्हा जी को भोग लगाइए और आप लोग किस तरह बनाते हैं प्रसाद मुझे बताइएगा ज़रूर। तो चलिए इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं।